बहुत बढ़े हैं माय डियर बहुत पांच मेर में में खलब टावल का गया है बहुत ही यूनिक है प्रेंस जो कि आप सब बनाती होंगी लेकिन मैं आज जो ट्रिक बता रही हूं वह बहुत ही न्यू है और एकदम यूनिक है प्रेंस यह विदाउट लेसुन प्याज की यह देखिए आलू बेगन की सबजी है और यह इतने टेस्टी बनेंगे कि हाँ चा लासुन प्याज भी नहीं डालोगे कभी इस तरह के अगर बना ना शुरू कर देगे तो प्रेंस इसको बनाते हैं इसके लिए मैं यहां देखिए बेगन ले लिए लिए हूं 500 ग्राम बेगन है और उतने ही आलू है पांस चेस्टी ग्राम आलू है और दोनों को मैं काट ल बनने वाले फ्रेंस क्योंकि हर सब्जी में अपने उसके पानी होते फ्रेंस कि आप उसको सही तरीके से अगर पकाऊँगे तो उसका टेस्ट इतना अच्छा आएंगे कि आपको बाहर से बिना पानी डालने कि कभी जोरत नहीं पढ़ेंगे और नहीं डालेंगे तो इतने टेस्टी वह बनेगे क्योंकि खुद के पानी में वह पकेंगे भी अर्रस भी छोड़ देंगे तो प्रेंस यहां देखिए और यहां उपर से पंच फोरन और लाल मिर्च डाल दिये हैं तो बस यह तड़क गये हैं अब चलिए इसमें सब्जी डाल देंगे तो सबसे पहले तेल उड़ने लगा है तो दकन को ऊपर से रख दी हूं बस एक मिनट के लिए और एक दो वार इसको चला लेंगे उसके बाद देखिए अब चलीए इसको दकन हटा के चला देते हैं इसको एक मिनट के लिए इसे ही ट्रैक करेंगे और उसके बाद यहां मसूर के दाल धोके कि रखे वे थी उसको यहां डाल दिये हैं और प्रेंस इसको भी पका लेंगे दो मिनिट के लिए क्योंकि दाल को मैं बहुँ ज़्यादा दें क्योंकि इसको रखना जोरत नहीं है यह बहुँ जल्दी स्वाप्ट हो जाते मतलब भूल जाते हैं तो यह बेगन के साथ ही घू कहां कि जब तक कि पहले यहां मैं नमक वगेरा कुछ भी ने डाली हूं पहले इसको अच्छी तरगी से पकाल लेते हैं डेखिए क्या होती है जलने लगते हैं तो यहां दो मिनट में पकाली हूं उसके बाद यहां दो चमच भर के धनिया पोडर डाल दिया है और एक मतलब आपको लाल नहीं दीख रहे होंगे, उटी भी लाल मिर्च है, इसको भी यहां एक चमज डाल दिये हैं, तीखा के लिए उधर हरी मिर्च भी डाली हुए थे, तो तीखा जैसे पसंद है आपको वैसे डाल सकते हैं, और अगर खाना है तो और एक चमज आप डाल सकते हो फ्रे करने आपको टाइम लग जाएंगे, तो फ्रेंस यहां देखिए, अब हल्दी डाल देते हैं, भार केक चमज डाली हूँ, बड़ी चमज से हैं, और फ्रेंस इसको देखिए, आप देखिए, सब्जी अच्छी तरीके से फ्रै हो गये होंगे, आपको देखते होंगे, कि दम इसमें लग टाल ем, उकर में जो हैं मसाले सब्जी में चिपक गये हैं, जो भी मसाले डाले हैं, तो यह प्रै हो गए हैं, अब इसमें हल्दी भी डाल दिये हैं, हल्दी भी मिक्स हो गया है, उसके बाद गये, ग्यर्ज का फ्लेम में लो कर दी हूँ, लो करने का लड़ी थ दालते समय आप गयस का फ्लेम फूल रखें क्योंकि अगर आप गयस का फ्लेम लो करते हैं तो बेगन अच्छी तरगी से पकते ने उसका कलर खराब हो जाते हैं और वह थोड़ा सा कच्छा कच्छा टाइप कराता है ठीक से वह स्वाप नहीं होता है तो देखिए इसको मैं ड साल यह सारी तो इसको दो मिनिट के लिए प्राय कर लेंगे उसके बाद इधर टमाटर लिए तीन लाल टमाटर इसको अच्छी तरीके से काट लेंगे छोटे-छोटे पीसे में और देखिए यहां मसाले सारे सब्जियों में चिपक गए हैं आपको दीख रोंगे कि दम पानी डालने को जोरत भी नहीं पड़ेंगे बिना पानी के इतना टेश्टी सब्जी बनेंगे सब हाँ उंगली चाट के खाएंगे बच्चे बड़े सब देखिए यहां नमक डाल दिया हैं नमस्टे चेकोडिंग डाले मैं बड़ी चमश से यहां डाली हूं डेड़ जाल देते हैं तो सब्जी । फ्राय करना घृत गाल दिया !!! फूल है और देखिए गैस यहोला पाने डी होंगे सब्चे में मॉस्ट्र दिक रहाँ पानी नहीं बस बहुत जाद तेل प्लिख चला देंगे और यहां कशमनी लालrios इतल सकते हैं लेकिन सिर्फ वह कलर के लिए होता है इसलिए नहीं डाली हो देखिए टमाटर डाल दिया है इसी सिस का कलर है और लेक्टर अच्छे आ जाएंगे अब चलिए इसका फ्लेम बंद करते हैं अगर लेसुन प्या जागा डालना है तो यहां लेसुन अध्रक का पेस्ट आप एक बंद सिन बदेऋ तो फ्रेंज, मैं एक सिटी लगा ली हूं फूल फ्लेम में और दूसरे में एदम लोग कर दी थी है और लोग करके बस चार मिनट के लिए पका ली हूँ उसके बाद देखिए ये खोल एक सीटी लग गया उसके बाद फिर खोल दियें टोटल दो से तिन सीटी लगा लिए और ये देखिए खोले हैं और इसका देखिए टेक्चर एक बुन भी बिना पानी का इसका ग्रेवी कितना अचाया है प्रेदम उपर से धनिया भी डाल दिये हैं अब चलिए इस सब्जी तैयार है रोटी के चावल के साथ किसी के साथ भी खाया प्रेंस बहुत ही टेस्टी ये सब्जी मनते हैं जब बनाए हो बच गया है तो लास्ट में सब्जी में जब नमक डाल रहे थे उसमें आप डाल डाल दें तो ही सब्जी बहुत ही टेस्टी बनते हैं एक बार जरू ट्रै किजिएगा और आप सब को ये रेशेपी केसी लगी आज की जरूर बताएगा फ्रेंस और पसंद आई तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर लेजिएगा फ्रेंस बाइबाय मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग टेक केर अना यार बहुत बड़े हैं माय डियर बहुत पांच मेर में में एक अलब टावल का गया है